इस नए वर्स में सनी देब रासी परिवर्तन नहीं कर रहे हैं लेकिन उनकी इस्तिति में बदलाव हो रहा है इसके कारण कुछ रासीयों के लिए नया वर्स खुसियों बरा हो सकता है जोतिस आचारे के अनुसार बताया गया कि जोतिस सास्त्र में सनी देप को न्याय के देपता कहा गया है एवं कर्म फल दाता भी कहा जाता है वहें व्यक्ति को उनके कर्मों के हिसाब से ही फल देते हैं सनी देव इस समय अपनी रासी यानी कुम रासी में ब्राजमान हैं जो की बर्स 2025 तक ब्राजमान रहेंगे लेकिन नए बर्स 2024 में उनकी इस्तिती में बदलाव हो रही हैं इसके साथ ही 12 रासीयों के जीवन में किसी न किसी तरह से प्रभाब देखने को मिल सकता है हमारा नवर समबस्तर तो गोड़ी पड़वा से प्रारम होता है लेकिन बर्तमान में जो समबस्तर 2018 विक्तम समबस्तर तल रहा है इसमें सनी जो है वो कुम रासी में इस्तित है और कुम रासी में इस्तित होने से मकर, कुम और मीन इन तीन रासीयों के लिए वहाँ सारे साथी की स्तिती बना रहा है और करक और ब्रश्चिक रासी के लिए वह धिया की स्तिती बना रहा है तो वो आपको सम्पून प्रकार का हैश्वर्य धनसंपत्ती बाहन भूमी इत्यादी प्रदान करते हैं और सब चीज हमसे खीन भी लेते हैं शनी के कारण एक्सिडेंट इत्यादी होते हैं शनी की यदि दिश्टी ठीक नहीं है तो विक्ति मुकदमे त्यादी में भी हार जाता है इसलिए शनी की सुब दिश्टी पर सुब फल प्राप्त होता है यदि किनी की रासियों में शनी सुब नहीं है जिनकी ढहिया चल रही है या जिनकी साड़े साती चल रही है इन सभी र राशी वालों को बगवान शनी के दर्शन करना चाहिए, शनी मंदर में जाकर के परिक्रमा लगाना चाहिए, शनी का जो दान कहा गया है तिल का तेल, लोहा, काले तिल, उड़ाद, काला वस्तियादी जो है, तो किसी जोसी को या सनी मंदर में जाकर के दान करना चाहिए, इस की THIS सांअ हुद्ma şahin उससे से हमिएं में हमेशा सभरवाध होता है .hannumanjee महराज की छाधना। इसलिए जिनकी रासी में 새ंशनी असुप हैं उन सभी रासी बालों को रुमान G40 का याjoy असुंदर कान का नित्य पाइट, इससे Ricky को फट पक नो台 seven झाल